नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में शीतलहर को लेकर 26 दिसंबर से स्कूलों को बंद रखने का आदेश। झारखंड में शीतलहर को देखते हुए सभी सरकारी स्कूलों को बंद करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से बृहस्पतिवार 21 दिसंबर को इसका आदेश जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि राज्य में शीतलहर के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए राज्य के सभी सरकारी, गैर सरकारी, सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त एवं सभी निजी स्कूलों को बंद किया जाता है। कहा गया है कि झारखंड के ये सभी स्कूल 26 दिसंबर से 31 दिसंबर 2023 तक बंद रहेंगे। आदेश में यह भी कहा गया है कि माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक यानी मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए संबंधित स्कूल जरूरत के अनुसार दसवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं का संचालन करेंगे। विभागीय सचिव की अनुमति से जारी इस आदेश को तत्काल प्रभाव से लागू माना जाएगा। बता दें कि उत्तर भारत में बर्फबारी और ठंड हवाओं की वजह से झारखंड में भी तापमान गिर गया है। कांके का न्यूनतम तापमान तीन डिग्री सेल्सियस हो गया। वहीं राजधानी रांची के न्यूनतम तापमान में भी 0.4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों के सब्र का बांध टूटा। अपनी मांगों के समर्थन में पिछले 170 दिनों से आंदोलन कर रहे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों के सब्र का बांध टूट गया है। उन्हें पुलिस की लाठी मिली है। शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन विधानसभा घेराव करने जा रहे राज्य के हजारों पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों को पुलिस ने जमकर लाठियां बरसाई। इस लाठीचार्ज में कई स्वयंसेवक घायल भी हुए हैं। बता दें कि पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक जैसे ही जगन्नाथ मंदिर के समीप पहुंचे, पुलिस के द्वारा उन्हें रोका गया। विधानसभा जाने के जिद कर रहे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों ने इस दौरान पुलिस बैरिकेडिंग को तोड़े जाने की कोशिश की। पुलिस ने पहले वाटर कैनन से उन्हें रोकने की कोशिश की, उसके बाद आंदोलनकारियों पर जमकर लाठी बरसाई। सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते महिला स्वयंसेवकों को भी इस दौरान नहीं छोड़ा गया। पुलिस की इस कार्रवाई की वजह से आधा दर्जन से अधिक पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक घायल हो गए हैं। रोबिन मिंज को सीएम हेमंत ने हाथों से खिलाई मिठाई। रांची के राजकुमार कहे जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी को अपना आदर्श मानने वाले झारखंड के विकेटकीपर बल्लेबाज रोबिन मिंज ने गुरुवार को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। रोबिन मिंज राज्य के उभरते क्रिकेट स्टार हैं। आईपीएल में रोबिन गुजरात टाइटंस के लिए खेलेंगे। अपने चयन के बाद वह मुख्यमंत्री से मिलने पहुंचे थे। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने गुरुवार को झारखंड विधानसभा में राज्य के उभरते हुए स्टार क्रिकेट खिलाड़ी रोबिन मिंज से मुलाकात की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के गुजरात टाइटंस टीम का हिस्सा बनने पर रोबिन मिंज को अपनी ओर से हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं दी तथा मिठाई खिलाकर उनका हौसला बढ़ाया। मुलाकात के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन काफी खुश नजर आए। उन्होंने रोबिन को उनके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं तो दी ही, साथ यह भी भरोसा दिलाया है कि पूरा राज्य और सरकार दोनों ही उनके साथ है।
Jharkhand में साथी पोर्टल से छात्रों को सरकार कराएगी तैयारी। Jharkhand सरकार ने छात्रों को मेडिकल इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा की तैयारी के लिए अच्छी पहल की है। सरकार ने सारथी पोर्टल बनाया है, जिससे छात्र निःशुल्क तैयारी कर सकेंगे। बता दें, राज्य में इंजीनियरिंग, मेडिकल सहित विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी में लगे स्कूली छात्रों के लिए शिक्षा विभाग ने एक बेहतरीन पोर्टल का इजाद किया है। इसके ज़रिए Jharkhand के छात्र निःशुल्क शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। आईआईटी कानपुर द्वारा तैयार इस सारथी पोर्टल में 720 वीडियो व्याख्यान के साथ करीब साठ हज़ार प्रश्नों का समावेशन किया गया है। बारहवीं की परीक्षा पास करने के बाद प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए यह पोर्टल शिक्षा विभाग ने जारी कर दिया है। सदन में गूंजा बाबूलाल मरांडी की उपेक्षा का मामला। शीतकालीन सत्र के अंतिम कार्य दिवस की प्रश्नकाल की कार्यवाही भी हंगामा की भेंट चढ़ गई। प्रश्नकाल शुरू होते ही विधायक प्रदीप यादव ने व्यवस्था के तहत सदन का ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा है कि बाबूलाल मरांडी ने सदन के बाहर मीडिया में बयान दिया है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता बिल पर उन्हें बोलने नहीं दिया गया। यह सदन के विशेषाधिकार का हनन है, उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए। प्रदीप यादव ने आरोप लगाया है कि बाबूलाल मरांडी हमेशा निराधार बातें करते हैं। उनके समर्थन में इरफान अंसारी और उमा शंकर अकेला समेत अन्य कांग्रेस के विधायकों ने वेल में आकर प्रदर्शन किया। इस पर नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि प्रदीप यादव बहुत विद्वान हैं, उनको ध्यान होना चाहिए कि बाबूलाल मरांडी इसी सदन के सदस्य हैं। सदन के भीतर अभी भी बाबूलाल मरांडी जेबीएम के अध्यक्ष हैं। कल उन्होंने हाथ उठाकर बोलने देने का आग्रह किया था, लेकिन उन्हें बोलने नहीं दिया गया। रांची में ट्रैफिक का जुर्माना 12 करोड़ तक कटा चालान। राजधानी रांची में ट्रैफिक चालान हवा में कट रहे हैं। सुनने में आपको कुछ अटपटा सा लगता होगा, लेकिन यह हकीकत है। बता दें, दिन रात मेहनत कर रांची ट्रैफिक पुलिस यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर उन पर जुर्माना लगा रही है। कैमरे के माध्यम से भी चालान काटा जा रहा है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि जुर्माना वसूलने में परिवहन विभाग फेल साबित हो रहा है। जुर्माना भी एक दो नहीं बल्कि बारह करोड़ रुपए वसूलना है। बता दें, राजधानी रांची में साल 2023 के जनवरी महीने से लेकर नवंबर महीने तक कुल अठारह लाख सत्रह हजार चालान ट्रैफिक पुलिस के द्वारा काटे गए। साल भर में फाइन की कुल रकम चौदह करोड़ बावन लाख पैंतालीस हजार हो गई, जिसमें से एक साल में जिला परिवहन विभाग सिर्फ दो करोड़ की वसूली ही कर पाया है। Jharkhand में जे एन वन का एक भी मरीज नहीं, स्वास्थ्य मंत्री। केरल में कोरोना के नए सब वेरिएंट जे एन वन मिलने के बाद Jharkhand सहित देश भर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। हालाँकि Jharkhand के लिए सुखद बात यह है कि इस वेरिएंट के एक भी कोई मरीज नहीं पाए गए हैं। भारत सरकार की ओर से इस नए सब वेरिएंट जे एन वन को लेकर गाइडलाइन जारी होने के बाद Jharkhand में भी एहतियातन कदम उठाए जा रहे हैं। Jharkhand स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सभी जिलों के DC, civil surgeon, medical college अस्पताल के निदेशक और प्राचार्य को कोरोना से नए सब वेरिएंट को लेकर आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया गया है। इन सब के बीच Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने स्पष्ट रूप से कहा है कि Jharkhand में जे एन वन का एक भी मरीज नहीं है। मीडिया में आ रही खबर भ्रामक है। जो भी दो मरीज की बात आ रही है वह पहले से ही कोरोना के मरीज हैं।
कोडरमा में संजय सिंह की हत्या के बाद आक्रोश। कोडरमा के गांधी स्कूल रोड स्थित मास्टर मोहल्ला में मात्र ढाई फीट के रास्ता विवाद को लेकर हुई मारपीट की घटना में घायल संजय सिंह की इलाज के क्रम में रिम्स रांची में मौत के बाद शव गुरुवार को तिलैया लाया गया। शव पहुंचते ही परिजनों व ग्रामीणों का गुस्सा फूट पड़ा। लोगों ने शव के साथ तिलैया थाना के सामने रांची पटना रोड जाम कर नारेबाजी शुरू कर दी। दोपहर करीब साढ़े तीन बजे शुरू हुआ सड़क जाम व प्रदर्शन रात तक जारी था। लोग आरोपियों की अविलंब गिरफ्तारी व फांसी देने, जाम स्थल पर एसपी को बुलाने, तिलैया थाना प्रभारी विनोद कुमार को निलंबित करने सहित अन्य मांग कर रहे थे। सिंघानिया ग्रुप के ठिकानों से 100 करोड़ से अधिक की गड़बड़ी। आयकर विभाग की छापेमारी में सिंघानिया ग्रुप के ठिकानों से 100 करोड़ रुपए से अधिक की गड़बड़ी मिली है। यह गड़बड़ी बुक ऑफ अकाउंट्स में सामान की खरीद बिक्री में की गई है। इसके अलावा बड़े पैमाने पर फंड विचलन के सबूत मिले हैं। वहीं 40 लाख रुपए नकद और 90 ग्राम सोने की बिस्कुट जब्त की गई। आयकर विभाग ने 19 दिसंबर को सिंघानिया ग्रुप के Jharkhand, बिहार, बंगाल और मध्य प्रदेश के कुल ठिकानों पर छापेमारी शुरू की थी, जो गुरुवार की शाम समाप्त हो गई है। धनबाद में बढ़ते आपराधिक घटनाओं की समीक्षा करेगी सरकार। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि धनबाद में बढ़ती आपराधिक घटनाओं की सरकार समीक्षा करेगी। इसके बाद ठोस कदम उठाए जाएंगे। विधायक राज सिन्हा के गैर सरकारी संकल्प पत्र पर मंत्री ने यह जानकारी दी है। श्री सिन्हा ने गैर सरकारी संकल्प के माध्यम से कहा था कि क्या धनबाद में लगातार व्यवसायियों को मिल रहे धमकी, भैया दोहन एवं गोली मारने की घटना को रोकने के लिए एडीजी स्तर के पदाधिकारी के नेतृत्व में एसटीएफ गठन पर कार्रवाई करेगी। अंतिम दिन विधायकों की ओर से कुल 35 गैर सरकारी संकल्प लाए गए थे। सऊदी अरब में फंसे Jharkhand के 45 मजदूर। सऊदी अरब में फंसे Jharkhand के 45 मजदूरों का खाना पीना अब बंद हो गया है। कंपनी ने किचन में ताला लगा दिया है। भारतीय दूतावास ने तीन दिनों के लिए उन्हें खाना पीना उपलब्ध कराया था। प्रवासी मजदूरों की मदद कराने वाले समाज सेवी सिकंदर अली को 6 दिसंबर को व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से मजदूरों ने कहा था कि 11 मई को वह कमर्शियल टेक्नोलॉजी की ट्रांसमिशन लाइन में काम करने कॉन्ट्रैक्ट पर सऊदी अरब पहुंचे थे। इसके एवज में बतौर कमीशन पचपन हज़ार रुपये का भुगतान करना पड़ा। काम के बदले लाइनमैन को पंद्रह सौ रियाल, हेल्पर को ग्यारह सौ रियाल के अलावा ओवर टाइम के लिए 750 रियाल और खाने पाने के लिए अलग से 300 रियाल देने का आश्वासन मिला था। इधर सात महीना काम करवाकर कंपनी ने मात्र दो महीने की मजदूरी का भुगतान किया है। लोहरदगा में एक बार फिर उग्रवादियों का तांडव। लोहरदगा जिले में एक बार फिर उग्रवादियों ने तांडव मचाया है। उग्रवादियों ने जिला के कैरो प्रखंड क्षेत्र के एडादोन के पास नंदिनी डैम के तीन नहरों के पक्कीकरण और मरम्मती के काम में लगे मशीनों को आग के हवाले कर दिया है।
उग्रवादियों ने बुधवार की रात को घटना को अंजाम दिया, जिसमें एक पोकलेन मशीन और एक ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया है। बताया जाता है कि पीएलएफआई उग्रवादी संगठन के कमांडर कृष्णा यादव के दस्ते ने इस घटना को अंजाम दिया है। घटना की सूचना मिलने के बाद डीएसपी परमेश्वर प्रसाद, इंस्पेक्टर मंटू कुमार सहित अन्य पुलिस के अधिकारी घटनास्थल पर पहुँचे हैं। हजारीबाग में आग जलाकर सो रहे चार लोगों की मौत, तीन गंभीर। हजारीबाग कटकम दाग थाना क्षेत्र के रसूलीगंज में सात लोग बुधवार की रात कोयले की अंगूठी जलाकर सोए थे। ठंड के कारण उन्होंने अंगूठी जलाकर दरवाजा बंद कर दिया था, लेकिन सुबह उठे ही नहीं। सुबह जब देर होने के बाद भी किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला तो बगल के लोगों ने आवाज़ लगाई, फिर भी किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला तो लोग दरवाज़ा तोड़कर अंदर घुसे। लोगों ने पाया कि सभी बेहोश पड़े हैं, जिसके बाद सभी को आरोग्यम अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनमें चार लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन गंभीर बताए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक सभी बिहार के बक्सर ज़िले के रहने वाले हैं। सभी किसी कंपनी के सेल्स बॉय के रूप में काम करते हैं, जो प्रोडक्ट को घूम घूम कर बेचते थे। इसी सिलसिले में वे झारखंड के हजारीबाग जिला पहुँचे थे। संथाल में कोयले की तस्करी से बत्तीस सौ करोड़ के राजस्व की नुकसान। सत्ता पक्ष के झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने गैर सरकारी संकल्प के तहत सदन में बेहद गंभीर मसले को उठाया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि पाकुड़ में करीब 80 लाख टन कोयले की तस्करी हुई है। अमरापाड़ा में बिना भू अर्जन के 846 एकड़ रैती ज़मीन डब्ल्यूपीडीसीएल के नाम लीज डीड जारी किया गया। इससे करीब बत्तीस सौ करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हुआ है। उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि पाकुड़ में सात सौ चौवालीस पॉइंट चार चार एकड़, साहिबगंज में एक सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच सात एकड़ रैती ज़मीन और बोकारो में एक सौ पचपन पॉइंट सात आठ एकड़ गैर मजरुआ खास लैंड का अवैध तरीके से भू अर्जन और रजिस्टर्ड डीड बनाकर हड़प लिया गया है। हजारीबाग में चार दिन से बच्चा लापता, सड़क पर विरोध। हजारीबाग के ओकनी मोहल्ला साई मंदिर के निकट से 18 दिसंबर 2023 को चार वर्षीय पपलू कुमार गुप्ता लापता हो गया। चार दिन बीत जाने के बाद भी नहीं मिला। विरोध में गुरुवार को परिजन और मोहल्ला वासियों ने झंडा चौक को जाम कर दिया। परिजनों ने पुलिस प्रशासन से मांग की है कि बच्चों को ढूँढने के लिए पुलिस एसआईटी टीम गठित करे। शहर में लगे सीसीटीवी कैमरे को खंगाले। परिजन और मोहल्लेवासी पुलिस की कार्यशैली का विरोध जता रहे थे। लोग तख्ती पोस्टर में पुलिस के खिलाफ नारा लिखे थे। झंडा चौक जाम करने वालों ने बताया है कि बच्चे की गुमशुदगी की रिपोर्ट लोह सिंह थाना में दर्ज कराई गई है। चार दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस बच्चे को ढूँढने में मदद नहीं कर रही है। धन्यवाद।